Hello, welcome. Tenth ninth की हिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर है the French Revolution, France की क्रांति। यहाँ हम देखेंगे कि फ्रांस की क्रांति किन कारणों से हुई, किस विचारधारा से हुई। जैसे कि हम देखते हैं, आज हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं। ज़्यादातर जो वर्ल्ड की कंट्रीज़ हैं वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, जहाँ पे लोगों के द्वारा एक सरकार चुनी जाती है, वही सरकार उन लोगों के लिए कानून बनाती है। पर पहले ऐसा नहीं हुआ करता था। पहले ऑटोक्रेसी होती थी, जहाँ राजा के पास ही सारी की सारी शक्ति होती थी कानून को बनाने की और कानून को लागू करने की और न्याय करने की। राजा अपनी सुविधा के हिसाब से ही कानून बनाता था और उनको लागू करता था। तो हम French Revolution पढ़ के जानेंगे किस तरह से ऑटोक्रेसी से डेमोक्रेसी में फ्रांस बदला। और ये भी देखेंगे कि आज जो all over the world countries हैं किस तरह French Revolution से इंस्पायर हुई। जैसे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ वर्ड आते हैं, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आता है liberty, equality equality and fraternity. ये भी तीनों वर्ड French Revolution से ही इंस्पायर हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं कि फ्रांस की रेवोल्यूशन स्टार्ट होती है 14 जुलाई 1789 से। तो वहाँ पे एक र्यूमर फैल जाता है, एक अफवाह फैल जाती है कि राजा ने वहाँ की जो ट्रूप्स हैं उसको ऑर्डर दिया कि वो सिटी के बीच में जाए और लोगों पे, वहाँ के जो सिटीजन हैं वो उन पे फायर खोल दे। तो इसको कन्फ्रंट करने के लिए, इसका सामना करने के लिए वहाँ पे seven thousand man and women gather, सात हज़ार औरतें और मर्द इकट्ठे हो जाते हैं टाउन हॉल के सामने to decide to form a people militia. तो मिलेशिया होता है ऐसी अनऑर्गेनाइज्ड आर्मी जो लोगों के द्वारा, अनस्किल्ड लोगों के द्वारा बनाई जाती है। They broke into a number of government buildings in search of arm. तो वो बड़े सारे बिल्डिंग गवर्नमेंट सरकारी जो वहाँ की बिल्डिंग्स होती हैं वहाँ पे घुस जाते हैं, ताकि वो सोचते हैं कि वहाँ पे वो आर्म्स को इकट्ठा कर सकें, आर्म्स वहाँ से ले सकें। तो उसी से ही जो फाइनली सेवरल हंड्रेड पीपल्स, बड़े सारे सैकड़ों लोग एक वहाँ के एक प्रिजन हुआ करती थी, एक जेल हुआ करती थी, किलाबंद जेल, जिसका नाम था बैस्टील। बैस्टील की जेल में घुस जाते हैं। तो किसकी, क्यों घुस जाते हैं? क्योंकि उनको होप होती है कि वहाँ पे वो हॉर्डर्ड अम्यूशन मिलेगा। हॉर्डर्ड अम्यूशन में इकट्ठा किया गया गोला बारूद उनको वहाँ से मिलेगा। तो इन द आर्म फाइट वहाँ पे उनकी लड़ाई होती है और उसके बाद जो कमांडर ऑफ बैस्टील होता है वह किल्ड। तो बैस्टील के कमांडर को वहाँ पे मार दिया जाता है एंड प्रिजनर रिलीज। तो वहाँ पे जो कैदी होते हैं उनको रिलीज़ कर दिया जाता है। Only they were only seven of them. तो वहाँ पे जो कैदी थे सिर्फ सात ही थे। तो तभी जो तभी जो बैस्टील था एक तरह से लोगों के द्वारा हेटेड किया जाता था, नफरत की जाती थी, क्योंकि वो एक राजा के तानाशाही का प्रतीक था। तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ डेस्पोटिक पावर, डेस्पोटिक होती है तानाशाही, जो तानाशाही थी राजा की वहाँ पे उसका एक प्रतीक था, इसलिए लोग वहाँ उस पर बड़ी सारी नफरत करते थे। The fortress was demolished, वहाँ का जो किला था, जो किलाबंद जेल थी, उसको डिमोलिश्ड कर दिया गया, तोड़ दिया गया। And store fragmented were stolen in the market, और वहाँ के जो टूटे हुए किले के जो टुकड़े थे उसको मार्केट में बेचा गया। Who wish to keep a souvenir, souvenir होता है एक निशानी रखना, तो एक जो बंदा निशानी रखना चाहता था उस डेमोलिश प्रिजन की वो रख सकता था, उसको उस तरह से बेचा गया। नेक्स्ट है कि उसके बाद फाइलिंग फॉलोइंग डे, आगे आने वाले दिनों में वहाँ पे बड़े सारे रायोट, बड़े सारे दंगे पेरिस में शुरू हो गए। In the Paris and in countryside, Paris में भी शुरू हो गए और वहाँ के जो इर्द गिर्द इलाके थे वहाँ पे भी शुरू हो गए। People was protesting against high price of bread, वहाँ पे जो लोग थे वो बढ़ी हुई कीमतें थी, अनाज की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, जिसकी वजह से वो वहाँ पे प्रदर्शन कर रहे थे। तो यही लीड करता है, यही आगे जब बढ़ती है क्रांति तो वहाँ फाइनली वहाँ का जो राजा था उसको एग्जीक्यूट कर दिया जाता है, उसको फांसी दे दी जाती है। तो जब हिस्टोरियन देखते हैं टाइम के हिसाब से, तब तो कोई एंटिसिपेट नहीं कर पाया था, अंदाज़ा नहीं लगा पाया था कि ऐसा होगा, पर जब हिस्टोरियन बाद में स्टडी करते हैं तो वो फाइंड आउट करते हैं कि क्या क्या कारण थे जिसकी वजह से French Revolution हुई। तो वही हम एक एक करके कारण देखेंगे। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि ये बड़े सारे मिलेशिया बनाई है, मिलेशिया ऑफ पीपल, ये सारे इस जो फोर्ट्रेस है बैस्टील, बैस्टील का किला है, जो जेल है, इसको तोड़ रहे हैं। आ, तो हम देखें कि 1774 पे वहाँ का जो राजा था वो उसका नाम था लुइस सिक्सटीन। तो लुइस सिक्सटीन बर्बन फैमिली से बिलोंग करता था। जब वो असेंड करता है, अपनी राजगद्दी वहाँ पे संभाल संभालता है, तो वो फ्रांस में संभालता है। 1774 में वहाँ की राजगद्दी संभालता है संभालता है। वहाँ पे तब वो उसने शादी की ऑस्ट्रेलियन की राजकुमारी के साथ, जिसकी उम्र ट्वेंटी ईयर थी और उसका नाम था मैरी एंटोइनेट। तो एंटोइनेट से वो शादी करता है। Upon his accession the to the new king found an empty treasury. जब वहाँ पे वो राजा बनता है तो वहाँ पे जो ट्रेजरी होती है, जो वहाँ का ट्रेजरी होती है वो बिल्कुल एम्प्टी एम्प्टी होती है, वहाँ पे पैसे नहीं होते। तो वजह ये थी कि फ्रांस के जो रिसोर्सेज थे वो ड्रेन हो चुके थे, ख़त्म हो चुके चुके थे, क्योंकि वहाँ का जो जो वहाँ का जो किला था, वहाँ का जो महल था, वहाँ पे बड़ा ही एक्स्ट्रा वेजेंट कोर्ट था। एक्स्ट्रा वेजेंट होता बहुत ज़्यादा खर्चालू। And immense immense palace of Versailles Versailles का जो महल था, वहाँ पे बड़ा सारा खर्चा किया जाता था और बड़ा ही लग्जूरियस लाइफस्टाइल को एंजॉय किया जाता था। Under Louis sixteen France help the thirteen American colony to gain the independent from the common enemy Britain. तो ब्रिटेन की कॉलोनी हुआ करती थी इंग्लैंड अमेरिका में, और अमेरिका की कॉलोनी को ब्रिटेन से इंडिपेंडेंट करने के लिए फ्रांस ने उनकी बड़ी सारी मदद की। उनको वहाँ पे खाना भेजा, वहाँ पे उनको पैसे भेजे, तो जिसकी वजह से उनका जो ट्रेजरी थी जो वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी थी। तो that war was added more than a billion livre debt on already rise to more than two billion billion livre. वहाँ की जो करेंसी थी, जैसे हमारी करेंसी रुपी है, वहाँ की करेंसी लिबर्स थी, तो उन पे दो बिलियन लिबर्स का कर्जा आ गया था। और जिन्होंने कर्जा दिया था राजा को, लेंडर्स थे, उन्होंने who gave the state credit, जिन्होंने राजा को कर्जा दिया था, उन्होंने उस पर टेन परसेंट इंटरेस्ट लगाना शुरू कर दिया था, जिसकी वजह से क्या हो गया कि वहाँ के जो राजकोष था, वहाँ पे उनकी जो ट्रेजरी थी बिल्कुल ही ख़त्म हो गई थी। तो to meet the regular expense expense को वहाँ पे जो खर्चा किया जाता था उसको मेंटेन करने के लिए जो स्टेट थी वहाँ पे उसने क्या किया, टैक्स को इंक्रीज़ कर दिया। Yet even this measure would not be sufficient, पर ये भी जो जो मेजर था, जो उन्होंने टैक्स बढ़ा दिया था, लोगों पे और ज़्यादा टैक्स लगा दिया था, ये भी सफिशेंट नहीं था। तो उस समय हमें सबसे पहले हम हमें समझना बहुत ज़रूरी है कि फ्रांस की सोसाइटी किस तरह की होती थी। तो फ्रांस की सोसाइटी थ्री स्टेट में डिवाइड थी, जिसमें क्या था कि जो क्लर्जी होते थे वो एक तो राजा होता था वो तो सबसे ऊपर होता था, उसके बाद क्लर्जी, क्लर्जी मीन पादरी जो चर्च में काम करते थे, जो चर्च से लोग जुड़े होते थे, वो सबसे फर्स्ट स्टेट में आते थे। सेकंड स्टेट में नोबिलिटी आती थी और थर्ड स्टेट में बड़े, थर्ड स्टेट के भी तीन अलग अलग हिस्से थे, जिसमें सबसे पहले हिस्से में बड़े बिजनेसमैन थे जो और कोर्ट में काम करने वाले थे, जो लॉयर्स थे, मर्चेंट व्यापारी थे, ये सारे आते थे। उसके बाद जो किसान थे और आर्टिशियंस थे वो आते थे, और उसके बाद सबसे नीचे ऐसे फार्मर आते थे जिनके पास अपनी ज़मीनें नहीं थी। तो जब राजा ने, जब किंग ने टैक्स लगाने की बारी आई तो उसने फर्स्ट स्टेट पे भी टैक्स नहीं लगाया, उनको भी स्पेशल प्रिविलेज थे, सेकंड स्टेट को भी स्पेशल प्रिविलेज थे, और थर्ड स्टेट जो सबसे गरीब लोग थे समाज के, उन पे ही सबसे ज़्यादा टैक्स को इम्पोज किया गया। जैसे हम देखते हैं कि द सोसाइटी जो स्टेट थी वहाँ पे वहाँ पे एक फेडरल सिस्टम था, और जहाँ पे हम old regime use to be described as a society and instruction on France. तो जो ओल्ड रिजीम के हिसाब से ही वहाँ की सोसाइटी थी।
नेक्स्ट नेक्स्ट है आपका कि वहाँ पे जो प्रिजन थे उनकी पॉपुलेशन लगभग 90 परसेंट थी। पर जब हम बात करते थे उनकी पॉपुलेशन तो 90 परसेंट थी, पर उनके पास ज़मीनें बिल्कुल अपनी नहीं थी। 60 परसेंट जो ज़मीनें थी वो नोबल्स थे और जो चर्च थी उनके ही पास थे। जो वहाँ के ज़मींदार थे, नोबल्स ज़मींदार थे और जो चर्चिस थी, ज़्यादातर ज़मीनें उन्हीं के पास थी, वही समाज के सबसे अमीर व्यक्ति थे। और जो नाइन्टी परसेंट पीजेंट थे, जो किसान थे, उनके पास ज़मीनें बिल्कुल ही कम थी। जो क्लर्जी था, नोबिलिटी थे, they enjoyed certain privilege. Privilege होते हैं स्पेशल राइट। तो क्लर्जी को और नोबिलिटी को कुछ अहम अधिकार थे जन्म से ही, by birth. And the most of this was exempt from the paying tax to the state. और ज़्यादातर को एग्जेम्प्ट किया जाता था, छूट दी जाती थी टैक्स देने के लिए, कर देने के लिए स्टेट को। ज़्यादातर जो कर था वो स्मॉल फार्मर से, मर्चेंट से, थर्ड स्टेट से ही लिया जाता था। The noble further enjoy federal privilege. उसके बाद उनको फेडरल प्रिविलेज थे, आम कुछ अधिकार थे। तो जिसकी वजह से क्या हुआ कि clergy and nobles have the certain privilege, उनको कुछ अहम अधिकार थे। प्रिजन ऑफ ऑब्लाइज टू, जो पीजेंट थे, जो पेजेंट थे, जो किसान थे, वो render to service to the lord, वो सारी की सारी सेवाएँ अपनी अपने लॉर्ड्स को देते थे, नोबल्स को देते थे और साथ में क्लर्जी को देते थे। जैसे हमारे पास एक यहाँ पे एक इमेज है, ये नोबल बैठा हुआ है आराम से, और जो पीजेंट है वो सारी की सारी मेहनत करता है और मेहनत के बाद जो भी कमाता है वो उसको अपने नोबल को जो ज़मींदार है उसको देना पड़ता है। और जो ज़मींदार है वो एक बार भी अपने पीजेंट के बारे में, पीजेंट के बारे में नहीं सोचता। तो तब वहाँ पे चर्च भी दो चर्च भी वहाँ पे टैक्स लिया करती थी, जिसे हम टाइथ कहते थे। तो पीजेंट जो किसान होते थे उनको दो तरह के टैक्स देने पड़ते थे, एक तो टाइल देना पड़ता था, दूसरा टाइथ देना पड़ता था। टाइथ जो टैक्स था वो चर्च को दिया जाता था और जो टाइल था वो डायरेक्टली टैक्स अपनी सरकार को दिया जाता था। And number of indirect taxes was levied on the articles every day. और बड़ी सारी ऐसी चीज़ें थी जिनके साथ इनडायरेक्ट टैक्स भी लगाया गया था, जैसे नमक पे के ऊपर भी टैक्स था, टबैको के ऊपर टैक्स था। ऐसे बड़े सारे टैक्स का बर्डन थर्ड स्टेट पे आ गया था। तो यहाँ पे हमने कुछ जो नए न्यू वर्ड्स पढ़े, एक तो हमने लीबर पढ़ा, लीबर वहाँ की करेंसी थी जो कहाँ कब तक डिसकंटिन्यू कर दी गई थी, 1749 में जब नेपोलियन आता है तब इस करेंसी को डिसकंटिन्यू कर दिया जाता है। क्लर्जी कौन से होते हैं? Clergy is a group of person invest inverted with the special function in the church. तो क्लर्जी वो स्पेशल लोग होते हैं जो चर्च के साथ जुड़े होते हैं।
टाइथ एक तरह का टैक्स है, था जो चर्च के द्वारा लिया जाता था और टाइल वो तरह का टैक्स था टैक्स था जो सीधा स्टेट को, गवर्नमेंट को, किंग को दिया जाता था। नेक्स्ट है कि नेक्स्ट है द स्ट्रगल टू सर्वाइव. तो वहाँ पे फ्रांस में रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। उसकी वजह क्या थी कि जो फ्रांस की जनसंख्या थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। ट्वेंटी थ्री मिलियन दो करोड़ तीस लाख जनसंख्या थी वो जो बढ़ के दो करोड़ अस्सी लाख हो गई थी कुछ ही सालों में। तो जनसंख्या बढ़ने की वजह से जो फूड ग्रेन की, जो अनाज की मांग थी वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई और उतनी जल तेज़, उतनी जितनी शिखर हमारा डिमांड बढ़ रही थी उतनी प्रोडक्शन ऑफ ग्रेन्स नहीं बढ़ रही थी, उतनी ज़्यादा वहाँ पे प्रोडक्शन नहीं हो रही थी। इसकी वजह से जो प्राइस ऑफ ब्रेड थे वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। एक आम आदमी वहाँ पे एबल ही नहीं था कि वो अपना, अपने लिए ब्रेड को ख़रीद पाए और एम्प्लॉयमेंट भी वहाँ पे लेबर्स की नहीं थी और लेबर्स की जो वेजेस थी वो भी फिक्स थी, जो तनख्वाहें थी वो भी फिक्स थी। इसका मतलब कि अनाज की कीमत तो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी पर उनकी जो सैलरीज थी, जो वेजेस थी वो नहीं बढ़ी थी, जिसकी वजह से वहाँ पे सब्सिस्टेंस सब्सिस्टेंस क्राइसिस आ जाते हैं। ऐसे क्राइसिस जिसमें एक आदमी खाना खरीदने के लिए भी जिसके पास पैसे नहीं होते हैं तो उसे हम सब्सिस्टेंस क्राइसिस कहते हैं। तो यहाँ पे एक और वर्ड है एनोनमस। एनोनमस होता है one who names is remain unknown, जिसका हमें नाम पता नहीं होता उसे हम एनोनमस कहते हैं। नेक्स्ट है, तो क्या क्या कारण थे जिसकी वजह से फ्रांस की रेवोल्यूशन हुई? सबसे पहले आपकी बैड हार्वेस्ट होती है, उसके बाद आपकी फूड ग्रेन की जो डिमांड होती है वो बढ़ जाती है। तो इसी तरह से ये अलग अलग इवेंट है जिसको हम बढ़ के देखेंगे कि कौन कौन सा क्या क्या कारण थे जिसकी वजह से French Revolution हुई। तो सबसे पहले आपका बैड हार्वेस्ट हुई, वहाँ पे बैड हार्वेस्ट होने की वजह से वहाँ पे फूड रायोट शुरू हो गए। फूड रायोट होने के बाद स्केरसिटी ऑफ ग्रेन हो गई, जो अनाज की थी वो बहुत ज़्यादा कम हो गया था। The poor can not longer be buy bread, जो गरीब थे वहाँ पे ब्रेड खरीद नहीं सकते थे। और राइसिंग फूड प्राइस, तो अनाज की जो कीमत थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, जिसकी वजह से नंबर ऑफ डेथ भी बहुत ज़्यादा हुई थी। जो तो ये एक सीरीज ऑफ इवेंट है जिसको हमने कंप्लीट करना है। आप ये टेबल देख के भी इसको कंप्लीट कर सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है। अच्छा, नेक्स्ट है कि एक growing middle class envies end to the privilege. जो वहाँ की मिडिल क्लास ग्रो कर रही थी उनको एक, उनका एक आशा थी, उनको एक होप थी तो कि वो क्या करेंगे, जो प्रिविलेज है उसको ख़त्म होना चाहिए, क्योंकि वो भी एक समाज में एक अच्छा उनको स्थान मिल गया था, मगर वो थर्ड स्टेट से लाई करते थे, इसके लिए उनको टैक्स पे कोई भी एजम्पशन नहीं दी जाती थी, उनको प्रॉपर टैक्स भरना पड़ता था। तो ये मिडिल क्लास न्यू राइस की तो जिसकी वजह से नए नए जो आपके टेक्सटाइल्स थे, वुडन के थे, जो आपके मर्चेंट्स वगैरह थे तो वो लॉयर थे, जो ये न्यू एक समाज का तबका उभर के आया तो इन्होंने भी फ्रांस की क्रांति करवाने में एक अहम रोल अदा किया। नेक्स्ट है कि कुछ ऐसे फ़िलासफ़र होते हैं फ़िलासफ़र थे, जिनकी जिन्होंने ऐसे विचार दिए जिसकी वजह से फ्रांस की रेवोल्यूशन पॉसिबल हो सकी। तो एक है हमारे पास, एक फ़िलासफ़र का नाम है जॉन लॉक और एक और हमारे पास जीन जैक रोसो। तो इन दोनों की फ़िलासफ़ी, इन्होंने दोनों बुक्स लिखी थी जो इंस्पायर करती थी एक डेमोक्रेटिक कंट्री को। तो जैसे ये एक बुक है टू ट्रीटीज़ ऑफ़ गवर्नमेंट, जिसमें Locke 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 sought to refuse the doctrine of the divine and absolute right. तो जिसमें उसने साफ इनकार किया है कि जो जो हमारे राजा होते हैं कि ये कोई भगवान की देन नहीं है, इनके पास भगवान जितनी, गॉड जितनी कोई पावर नहीं है, बल्कि ये भी आम लोग हैं और उसी को राजा बनना चाहिए जिसकी कैपेसिटी हो, जिसकी क्षमता हो। नेक्स्ट आपका एक बुक आती है the spirit of law laws. तो ये स्पिरिट ऑफ लॉ मोंटेस्क्यू के द्वारा लिखी गई थी, जो कहता कि जो कानून बनाने की शक्ति होती है, कानून को चलाने की शक्ति होती है, वो अलग अलग हाथों पे होनी चाहिए। Division of power within the government, तो गवर्नमेंट के बीच में ही अलग अलग पावर बांटी हो, होनी चाहिए। जैसे लेजिस्लेटिव आ गया, लॉ बनाने की पावर, तो लॉ बनाने की पावर अलग एक पार्ट के पास, एक अलग ऑर्गन के पास होनी चाहिए। एग्जीक्यूटिव लॉ को चलाने की पावर अलग एक ऑर्गन के पास होनी चाहिए, और जुडिशरी लॉ अगर कोई वायलेंट होता है तो उसको संभालने की पावर किसी अन्य व्यक्ति के पास होनी चाहिए। तो इसी मॉडल पे जो यूएस था, अमेरिका था, उसकी वहाँ पे गवर्नमेंट बनती है जब वो ब्रिटेन से, ब्रिटेन से आज़ाद हो जाती है उनकी कॉलोनी सी। तो इससे एक नया आइडिया आ गया था पॉलिटिकल थिंकिंग इन फ्रांस। तो वहाँ के जो राजनीतिक सोच थी उसमें एक नया विचार आ गया था। तो इसके बाद हम देखेंगे कि बड़े सारे ऐसे न्यूज़पेपर शुरू हो गए थे, कॉफ़ी हाउस में टॉक शुरू हो गई थी इन्हीं बुक को लेके और इन्हीं विचारों को लेके कि जो पावर है वो एक ही राजा के पास ना हो के बल्कि तीन ऑर्गन के पास होनी चाहिए, और राजा के पास आ, कोई ज़रूरी नहीं राजा की सरकार राजा ही चलाए, जो बंदा काबिल हो उसी को मौका मिलना चाहिए। तो Louis sixteen plan to impose further taxes. जब लुइस सिक्सटीन ने और ज़्यादा टैक्स लगाना शुरू कर दिए तो लोगों का जो एंगर था और जो प्रोटेस्ट कर रहे थे वो और ज़्यादा बढ़ गया।
तो ये था हमारा फ़र्स्ट पार्ट जिसमें हमने देखा कि क्या क्या वजहें थी जिसके कारण थे फ्रांस की रेवोल्यूशन शुरू होने में। नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे कैसे फ्रांस की रेवोल्यूशन स्टार्ट हुई थी और कैसे वो किस किस ने वहाँ पे वो अपना सहयोग दिया था उस रेवोल्यूशन को होने में। Thank you.